गर्भवती महिला के पेट के ऊपर से टैंकर निकला तो डिलीवरी हुई। शव के पास किलकारी गूंजी तो लोगों ने बच्ची को उठाकर अस्पताल पहुंचाया। पति और दो बच्चों के साथ बाइक पर केरू गांव भाई को राखी बांधने जा रही महिला को ट्रक के कुचलने के दौरान मौके पर ही मौत हो गई। इस दौरान महिला के गर्भवती होने के साथ ट्रक के बीच आई और चक्का पेट के ऊपर चढ़ा तो गर्भवती महिला ने मौके पर नवजात को जन्म दिया। मौके पर हादसे को देख आसपास के युवा व व्यापारी दौड़ कर आए और सभी को अपने वाहनों से अस्पताल पहुंचाना शुरू किया। पति सहित दो बच्चे गंभीर रूप से घायल हुए, जिन्हें इलाज के चलते एमजीएच ले जाया गया। वहीं दूसरी ओर नवजात को उम्मेद अस्पताल में भर्ती करवाया गया। वहीं एक बच्चा और पति को गंभीर हालात में रात को एमजीएच से एमडीएम में रेफर किया गया। सूरसागर थाने के एसआई सुरताराम ने बताया कि गुरुवार दोपहर करीब तीन बजे चौपड़ सूरसागर से जैसलमेर नेशनल हाईवे पर एक तेज गति व लापरवाही से चलता हुआ डीजल व पेट्रोल से भरा हुआ टैंकर ने बाइक को टक्कर मार दी। बाइक पर पांचवी रोड के रहने वाली निशा, पति कैलाश व दस साल की बच्ची व छह साल का बेटा केरू जा रहे थे। निशा का केरू में मुंह बोला भाई को हर साल की तरह राखी बांधने जा रही थी। टक्कर लगते ही बाइक सड़क पर गिरी और निशा टैंकर के पिछले पहिए के नीचे आ गई। पहिया महिला के ऊपर से निकल गया। पति और बच्चों को भी चोटें लगी। मौके पर भीड़ लग गई। लोगों ने देखा कि महिला के पास बच्चे के रोने की आवाज आ रही है। इसी दौरान कमलेश सोलंकी ने तुरंत मौके से नवजात को उठाया और अस्पताल पहुंचाया। घटना के चश्मदीद और नवजात को हॉस्पिटल पहुंचाने वाले कमलेश सोलंकी ने बताया कि हादसे के बाद भीड़ तमाशा देखती रही। मैं मौके पर पहुंचा जहां हादसा हुआ था। वहां घायल लोगों के बीच बच्ची के रोने की आवाज आ रही थी। बच्ची कुचली हुई मां के पास पड़ी थी। पहले तो समझ नहीं पाया कि क्या करूं, फिर बच्ची को हाथों में उठा लिया। इसके बाद अपने दोस्त सुनील साकला के साथ कार में बैठकर अस्पताल पहुंचा। बच्ची को भर्ती करवाया। बच्ची की जांच कराई तो वह पूरी तरह से सुरक्षित थी। पुलिस ने बताया कि परिजनों ने अभी तक मामले में एफआईआर दर्ज नहीं करवाई है। आरोपी टैंकर चालक दुर्घटना के बाद मौके से फरार हो गया। हालांकि टैंकर को जब्त कर लिया है। पति की हालात गंभीर बनी हुई है। महिला का शव मोर्चरी में रखवा दिया है। आज शुक्रवार को पोस्टमार्टम किया जाएगा।